भारतीय सेना ने Gurez Bandipora में लड़कियों को सशक्त बनाने के लिए तीन महीने का cutting tailoring course आयोजित किया। भारतीय सेना ने उत्तरी कश्मीर के Gurez Bandipora ज़िले के दूरदराज के इलाके Youth Centre Bagtore में लड़कियों के लिए तीन महीने का मुफ़्त cutting और सिलाई कोर्स आयोजित किया है। भारतीय सेना द्वारा महिलाओं को कौशल के माध्यम से सशक्त बनाने और उन्हें स्वतंत्र बनाने के उद्देश्य से यह निःशुल्क प्रशिक्षण पाठ्यक्रम आयोजित किया गया है। Gurez Bagtore एक दूर दराज का इलाका है, जहां अवसर कम है। यहां के लोगों ने कुछ विकास कार्यक्रम के लिए हमसे संपर्क किया। भारतीय सेना ने गुरेज घाटी के दूर दराज के इलाकों में रहने वाली लड़कियों के लिए तीन महीने का cutting और tailoring course शुरू किया। इस कार्यक्रम के तहत हम मूल रूप से गरीब लोगों को लक्षित कर रहे हैं और हमारा उद्देश्य इन लड़कियों को प्रशिक्षित करना है ताकि उन्हें आगे अवसर मिल सके। केंद्र के प्रशिक्षु Hema Bano ने भारतीय सेना के काम के लिए उनका आभार व्यक्त किया और सिलाई मशीनों की मांग की। इस क्षेत्र में कई शिक्षित बेरोजगार लड़कियाँ हैं जिनके पास अवसर नहीं है। हम इस प्रयास के लिए भारतीय सेना के आभारी हैं। हम केंद्र से कई मशीनें उपलब्ध कराने का भी अनुरोध करना चाहते हैं। केंद्र में एक अन्य प्रशिक्षु Rabiya Sultan ने भी गरीब पृष्ठभूमि की लड़कियों को बुनियादी cutting और सिलाई सिखाने की पहल करने के लिए भारतीय सेना को धन्यवाद दिया। यह आर्मी द्वारा उठाया गया अच्छा कदम है और हम इसके लिए आभारी हैं। हमें यहाँ अच्छी ट्रेनिंग के साथ साथ मुफ़्त मशीनें और अन्य ज़रूरी सामान भी मिल रहा है, लेकिन मशीनों की संख्या कम है।
हम Indian Army का शुक्रिया अदा करते हैं जिसने हमें आज यहाँ पर तीन महीने का सिलाई सेंटर तीन महीने का सिलाई सेंटर कोर्स स्टार्ट किया है जिसमें से हम पच्चीस से तीस बच्चे आ रही है यहाँ पर सिलाई सीखने के लिए। हम पूरे Bagtore एरिया से Indian Army का शुक्रिया अदा करते हैं जिसने आज ये यहाँ पर ये सिलाई सेंटर का काम शुरू करवाया है।
आज यहाँ Indian Army ने तीन महीने का कोर्स शुरू कराया Youth Centre Bagtore में और हम 25 लड़कियों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। हम बहुत शुक्रगुजार हैं Indian Army का जो हमें हर पल हर लम्हे साथ देते हैं। तीन महीने का हम ये कोर्स स्टार्ट कर और आगे भी देखेंगे क्या।
Indian Army की तरफ से जो आज इस Bagtore के पिछड़े इलाके में ये cutting tailoring लड़कियों के लिए कोर्स शुरू किया है तो ये हम, पहले हमने यहाँ पे सोजनी का चलाया था, फिर क्रिवल का चलाया था और यहाँ पे गाँव वालों की डिमांड थी कि यहाँ पे लड़कियों को cutting एंड tailoring का भी आ, काम सिखाना आ, चाहिए। तो आज Indian Army के तरफ से यहाँ पे जो आ, तीन महीने का cutting एंड tailoring course शुरू हुआ है, जिसमें तकरीबन 25 लड़कियों लड़कियाँ ट्रेनिंग लेने के लिए आ रही है। तो उम्मीद है कि ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है तीन महीने के बाद भी चलेगा और लड़कियाँ काफ़ी खुश थी और लोग यहाँ के भी काफ़ी खुश थे जिन्होंने Indian Army का शुक्रिया अदा किया है कि इस तरह के प्रोग्राम्स और भी यहाँ पे मुनक़िद होने चाहिए।
हम Indian Army का शुक्रगुजार है यहाँ पे क्यों क्योंकि इन्होंने यहाँ पे हमें तीन मतलब महीने के लिए हमें यहाँ पे रखा है टेलर काम। तो हम तीस लड़कियाँ यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो हम Indian Army का बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहते हैं।